सब्सक्राइब कर लो वर्ड की टॉप एक नाम सबसे पहले आता है जो दुनिया की सबसे बड़ी अर्थवेवस्ता है अमेरी के पास बहुत भरपूर पैसा है इनके आप डिफेंस सेक्टर में देख लो आपको एक सी किक्मेंट देखने को मिलेंगे इनका हर एक सेक्टर आप आपको टॉप पे देखने को मिलेगा क्योंकि इनके पास पैसा है और ये रिशर्च और डिफेंट में बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं इसी वज़े से इनकी टेक्नलोजी आपको सबसे सुपर देखने को मिलेगी लेकिन अमेरीका का एक सबसे बड़ा बैंक जो है उसको बंद कर दिया गया है चीहां इसको बंद कर गए एक नया बैंक जो है यहां पर फॉर्म किया गया और अमेरीका के इतिहास में ये सबसे बड़ा फेलियर है दो हजार आरा में एक क्राइसिस आया था जब रेसेशन लेके आ गया था दुनिया भर में आपको मंदी देखने को मिलेगी अब वैसे सिचूशन जो है आज के समय आपको Marykai की देखने को मिलेगी और ये लारजिस्ट फेलियर बताया जा रहा है अमेरीका का Silicon Valley Bank जिसको SVB कहा जाता है वो पूरे तरीके से टूब किया Silicon Valley एक जगह है अमेरिका में और वहीं पर आपको एक Silicon Valley जो बैंक है वो देखने को मिलेगा इसके regarding article भी है Silicon Valley Bank Collapse What Happened What We Know किस तरीके से पूरा बैंक यहाँ पे Collapse हुआ किन वजह से यह Collapse हुआ और 2018 के financial crisis के बाद सबसे बड़ा crisis जो है देखने को मिल रहा है जो अमेरिका के बड़े बैंक है ना उनमें से यह एक था लेकिन पूरे तरीके से यह बैंक जो है डूब गया, इसके stock prices पूरे जो है नीचे आ गए, बहुत सारे लोग का पैसा डूब गया और यह इंडे टोड़े का भी आर्टेकल है सिलिकोन वैली बैंक क्राइजिस डिकोटिंग दा बिकेस यूएस बैंक फेलियर सिंस 2008 और देखे, जब यह बैंक डूबा ना इसके दो वीक पहले मतलब दो हफते पहले जो financial CEO है, इस बैंक के जो CEO है Greg Becker उन्होंने अपने 3.6 million dollar के जो stocks थे वो यहाँ पे बेच दिये अब लोग यहाँ पे यह आरूप लगा रहे हैं कि इनको पता था कि बैंक डूबने वाला है तो इन्होंने अपना पैसा जो है बचा लिया लेकिन जो लोग थे उनका पैसा जो है डुबा दिया देखे बेसिकली होता क्या है सरकार की एक policy होती है कि अगर bank डूब जाती है तो उसका आधा पैसा जो है आपको मिलेगा मतलब भारत में 5,000,000 रुपे तक दिया जाता है वहीं अमेरिका में आपको 2,000,000 रुपे तक जो है दूब किया है और देखे अगर हम बात करें रिसेशन की तो औरेड़ी IMF ने पहले आपे वहन किया था कि आने वाले समय में रिसेशन forecast किया जा सकता है लेकिन अभी के लिए उन्होंने risk lower कहा है कि नहीं अभी risk जो है काफी कम है लेकिन देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि रिसेशन नहीं आ सकता बिलकुल जिस तरीके की मंदी है आने वाले समय में एक रिसेशन जो है बिलकुल दुनिया को face करना पड़ सकता है और देखे अगर हम बात करते हैं अमेरिका की तो अमेरिका में आपको जो है सिर्फ start-ups देखने को मिलेंगे अमेरिका में नोखरी जादा लोग करते हैं नहीं USA में दो साल लोग नोखरी करेंगे इसक वर अपने start-ups जो है शुरू करेंगे USA सब चाहते start-ups के लिए जाना जाता है बहत सारे जो start-ups हैं वो USA से ही शुरू होता है Facebook USA से शुरू हुआ Apple आपको जो है वही की company देखने को मिलेगी Microsoft वही की company है तो basically जो बड़े बड़े जाइंट्स है न वो आपको सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के देखने को मिलेगी अब देखे हुआ यहाँ पे क्या कि जब कोई भी startup शुरू करता है तो उनको ज़रूरत होती है पैसे के वो पैसे कौन देता है तो वो पैसे Silicon Valley देता है Silicon Valley एक commercial बैंक है जिसका headquarter आपको सेंट कलारा सेली कालिफॉर्निया में देखने को मिलेगा अब देखिए SVB यानि कि Silicon Valley बैंक जो है जो United States के largest बैंक है उनमें से ये एक है और Silicon Valley जो है सबसे बड़ा बैंक है इसको 1983 में यहां पर फॉर्म किया गया था और यहां पर अगर आप देखो तो 10 मार्च 2023 को जो है इसको पूरे तरीकी से यहां पर क्लोस किया गया यहां पर रीजन भी लिखा है तो बेसिकली पूरे तरीकी से जो है इस बैंक को यहां पर बंद कर दिया गया है और यह फैरल डिपॉसे इंशुरेंस जो है वो इसका पैरिंट था तो अब जो पैसे यहां पर लोगों के बचा के रखे हैं सरकार एक पॉलिसी होती है कि इतना पैसा जो हम आपको देंगे तो इसको बैंक ऑफ सेंट कलार एक नया बैंक बनाएगा और वहां सब पैसे जमा कराएगा है अब देखिए अगर हम बात करें इस पूरे बैंक की तो यह बैंक जो है आपको देखने को मिलेगा कैलिफोर्निया में अब California की तरफ जो थोड़ा zoom in करता हूँ पहले यहाँ पर देख लो देखो यह California और California का जो यह Northern Region है न इसको Silicon Valley कहा जाता है Silicon Valley का मतलब यहाँ पर यह होता है कि बहुत सारे startups बहुत सारे जो companies है आईटी सेक्टरी कंपनी है टेकलोजी सिर्टेट कंपनी है वो सब आपको यहीं देखने को मिलेगी भारत में बैंगलोर को भी Silicon Valley कहा जाता है वैसे ही अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको Northern Region जो है California California का वो आपको Silicon Valley जो है देखने को मिलेगा यहाँ बहुत सारी companies है Google, Facebook, Microsoft यह सब जो company है यह आपको यहीं पर जो है देखने को मिलेगी अब देखिए हुआ क्या है पिछले दो दिनों में बहुत जादा ही जो है इनको loss यहाँ पर जहिलना पड़ा करीब 100 billion dollar का जो है loss हुआ ह market value में अमेरिका के banks के जो share है वो एकदम से यहाँ पर गिर गए इसके सबस्त यूरोप के जो bank है उनको भी 50 billion dollar का loss हुआ है और Silicon Valley वो bank था जो की नई age technologies company है उनको यहाँ पर पैसे देता था और सबसे बड़ा reason यहाँ पर यहीं है कि यह अनाब सनाब जो है आपर पैसे देते लेकिन हुआ बाद में यहाँ पर यह कि इनके जो पैसे वो यहाँ पर रिटन नहीं आए इसके बाद अगर आप देखोगे तो US का जो federal reserve है उसने जो interest rate है उस पे भी बढ़ोतरी कर दी पिछले 18 मैनों में US के जो federal reserve है उन्होंने अपने interest rate को बढ़ा दिया भारत ने भी RBI म जो है बढ़ा दिया था इसकी वज़े से कई सारी companies को बहुत ज़्यादा loss होना पड़ा देखे जब interest rate यहाँ पर बढ़ते है ना तो किसी को भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है आप सोचके देखो आप यहाँ पे 2-4-5-10 लाग की बात करते हो लेकिन अगर कोई startup पांच करूर दस करूर इस तरीक से जो है अमेरिका में यहाँ पर लेता होगा अब पांच करूर में जब आपको लोन देना हो और उसकी interest rate एकदम से यहाँ पर बढ़ जाए तो काफी जादा problem जो होती है तो वही simply जो है यहाँ पर हुआ है इस विए से यह बैंक पूरे तर किसे यहाँ पर zero हो गई इस वज़े से यह bank जो है collapse हुआ है और मैं आपको एक चीज़ बता दू एक reason तो यहाँ पर interest rate है दूसरा reason यहाँ पर यह है कि जो loan यहाँ पर इनों ने दिया था वो बिलकुल जो है वापस नहीं आया और एक चीज़ मैं आपको और बता दू कि जो technology started company है उनका performance आपको लगातार जो है गरता हुए नजर आएगा उतना चाव परफॉर्ण करने ही पा रही है इस वज़े से जो shares के prices है वो बिलकुल आपको all time low पे मिलेंगे तो यहाँ पर यह भी है और 2023 में यहाँ पर recession की बात भी आ रही है देखिए अभी तो IMF ने यहाँ बिलकुल यहाँ पर बन रही है औरेड़ी बहुत सारी जो agencies है उन्होंने पहले ही यहाँ पर warn कर दिया कि 2023 में एक major recession जो है दुनिया को face करना पड़ेगा तो atlas I hope आपको जो है इस वीडियो में काफी को जानने को मिला होगा आप अपने opinion लिखेगा जरूर इसी के साथ यह तन इस वीडियो का सुने के लिए बहुत अरवाद चेहन्द चमारत